तो इस प्रकार हम देखते हैं कि बलवंत राय मेहता समिति के जो प्रस्ताव थे, वे बड़े स्पष्ट थे। समाज के सभी वर्ग को उसमें उचित स्थान देने का प्रावधान पंचायत समितियों में, सामाजिक विकास का लक्ष्य और न्याय, इन तीनों बहुत अहम मुद्दों को लेकर बलवंत राय मेहता समिति ने जो सुझाव रखे, काफ़ी सराहे गए और इनमें से काफ़ी को लागू भी किया गया। पंचायतों की आय को लेकर निश्चित रूप से, उसके आय के संसाधनों की व्यवस्था को लेकर निश्चित रूप से कुछ तकरार हुई, कुछ समय लगा, लेकिन धीरे धीरे स्थितियाँ सुधरती गईं और एक स्पष्ट होता गया कि पंचायत की आय के ज़रिए क्या होंगे और कैसे होंगे। इस समिति के प्रस्ताव के बाद जो अगली समिति 1956 के बाद आती है, जो अपने प्रस्ताव रखती है सुधार के रूप में, वो थी अशोक मेहता समिति। पंचायती राज के मद्देनजर ये दूसरी मुख्य समिति थी, अशोक मेहता कमेटी एंड पंचायती राज 1977। इसने क्या सुझाव दिए? इनके सुझावों को देखें तो पहली नज़र अधिक शक्तिशाली बनाने का प्रस्ताव, अर्थात पंचायती राज की दिशा में जो प्रयास हो रहे थे उस प्रयासों के और तेज करना, उसको मज़बूत बनाना, उसको शक्तिशाली बनाना, उनको ज़्यादा अधिकार देना, ज़्यादा जिम्मेदारियाँ देना। दूसरा, पंचायती राज को द्विस्तरीय करने का प्रस्ताव आया, दो लेयर की रहेगी। तीसरा, जिला परिषद को और अधिक शक्तियाँ दी जाएँ, ज़िले के अधिकारी परिषद के नियंत्रण में हो, ऐसा प्रस्ताव था। समकक्षी या बराबर ना होकर के ज़िले के अधिकारियों को जिला पंचायत के पदाधिकारियों के मातहत रखने का प्रस्ताव किया गया। अगला प्रस्ताव अशोक मेहता समिति का था कि पंचायतों का निर्वाचन राजनीतिक आधार पर हो, ताकि वो स्वतंत्र रूप से कार्य कर सके और सरकार से पर्याप्त धन राशि प्राप्त कर सकें। इस प्रकार इन चार पाँच प्रस्तावों को लेकर अशोक मेहता समिति पंचायती राज की प्रथा को, स्वशासन की प्रथा को और मज़बूत करने का सुझाव देती है। वित्तीय और प्रशासनिक अधिकारों में वृद्धि करने का जो प्रस्ताव था, इसमें काफ़ी कुछ लोगों की सहमति रही और इस प्रकार हम पंचायती राज प्रथा या स्थानीय स्वशासन की व्यवस्था को और मज़बूत करने की दिशा में बढ़ते रहे।
अगला अगला बहुत ही महत्वपूर्ण कदम पंचायती राज विधेयक के रूप में, पंचायती राज बिल 1989 और 1993, ये दो बहुत महत्वपूर्ण बिल हैं। पूरे देश में पंचायतों को नए सिरे से गठित करने और उन्हें और सक्रिय बनाने के लिए ये उन्नीस सौ नवासी में लोकसभा में एक अमेंडमेंट बिल आता है, संशोधन विधेयक, जिसे हम कहते हैं सिक्सटी फोर्थ संविधान संशोधन विधेयक। देखिए, जैसा स्पष्ट है, मैंने शुरू में कहा कि इसका उद्देश्य था पूरे देश में पंचायतों के नए सिरे से गठन को लेकर और उन्हें और अधिक सक्रिय बनाने के प्रयास की दिशा में ये एक अमेंडमेंट था। आखिर इसकी जरूरत क्या थी कि पूरे राष्ट्र में, पूरे देश में नए तरीके से गठन करने की, क्योंकि पिछले जो पंचायती राज के प्रस्ताव थे उसके लागू करने के प्रावधानों को राज्यों पर छोड़ दिया गया था। तो अलग-अलग राज्य अलग-अलग तरीके से पंचायती राज व्यवस्था अपना रहे थे। कुछ राज्य ऐसे थे जहां पे उन्होंने पूर्ण रूपेण लागू किया, कुछ राज्य ऐसे जहां पर पार्शियली लागू किया गया, और कुछ राज्य तो ऐसे थे जहां पंचायती राज व्यवस्था का कोई प्रावधान ही नहीं किया गया। परिणाम छठ छियासठवां संशोधन, बल्कि कहना चाहिए चौसठवां संशोधन, और इस संशोधन को दुर्भाग्य से राज्यसभा ने पारित नहीं किया। राज्यसभा इस विधेयक को स्वीकार नहीं करता है। अगला कदम सेवेंटी थर्ड संशोधन, यह बहुत ऐतिहासिक संशोधन है। संशोधन का अर्थ होता है अमेंडमेंट, और अमेंडमेंट या संशोधन का अर्थ क्या है? नया कानून नहीं, पुराने किसी कानून में कुछ बदलाव, वो बदलाव को कहते हैं अमेंडमेंट, कुछ सुधार उसे कहते हैं अमेंडमेंट। तो सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट पंचायती राज को समुचित देश, पूरे देश में लागू करने के लिए 22 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को यह संशोधन लाया जाता है, पारित होता है, और 24 अप्रैल तिरानवे से, याद रखेंगे तारीख 24 अप्रैल 1993, ये कानून के रूप में लागू हो जाता है, संशोधित कानून के रूप में लागू हो जाता है। और ये बड़ा ऐतिहासिक कदम था, क्योंकि इसने बलवंत राय मेहता समिति के बहुत से प्रस्तावों को, अशोक मेहता के सब प्रस्तावों को और अन्य कुछ और प्रस्तावों को लेकर एक नया कानूनी जामा दिया था पंचायती राज प्रथा को और विकास की दिशा में आगे बढ़ने का प्रयास था। तो 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे एक लैंडमार्क तिथि है भारतीय पंचायत राज व्यवस्था में। भारतीय स्थानीय स्वशासन की यदि बात करें तो 24 अप्रैल तिथि बहुत महत्वपूर्ण है। इसके अंतर्गत क्या होता है कि एक नई अनुसूची जोड़ी जाती है संविधान में और त्रिस्तरीय पंचायती राज की व्यवस्था होती है। वैसे तो अशोक मेहता ने द्विस्तरीय की बात की थी, लेकिन यहाँ पर त्रिस्तरीय, तीन स्तर पर पंचायती राज व्यवस्था की स्थापना की व्यवस्था होती है और संविधान में भाग नौ को पुनः जोड़कर और इस भाग में सोलह नए अनुच्छेद लगा दिए गए और संविधान में ग्यारहवीं कानूनी अनुसूची जोड़कर पंचायत के गठन, पंचायत के सदस्यों का चुनाव, सदस्यों के लिए आरक्षण और पंचायत के कार्यों के संबंध में व्यापक प्रावधान किया गया। दूसरे शब्दों में आप देखिए कि समग्र रूप से, होलिस्टिक तरीके से, इंटीग्रेटेड तरीके से संवैधानिक प्रावधान किया गया। अर्थात पंचायती राज व्यवस्था को संविधान का एक हिस्सा आ, दिखाया गया। आ, किसी सरकार की इच्छा के आधार पर पंचायती राज में बदला, पंचायती राज की व्यवस्था में बदलाव आ, ये अब प्रावधान अब नहीं रहा और एक संवैधानिक व्यवस्था के रूप में पंचायती राज व्यवस्था को अब देखा जाने लगा। ये बहुत महत्वपूर्ण कदम था और जैसा मैंने बताया, ग्यारहवीं अनुसूची के रूप में इसे जोड़ा गया और जोड़ के क्या, गठन, चुनाव, आरक्षण और पंचायत के कार्य, उद्देश्य, कार्य आदि, इस पर समग्र रूप से आ, कहना चाहिए व्यापक प्रावधान किए गए। संविधान के भाग 9 में 16 अनुच्छेदों में पंचायत व्यवस्था के संबंध में जो प्रावधान शामिल किए गए वो कुछ इस तरीके से थे। पहला, पंचायत व्यवस्था के अंतर्गत सबसे निचले स्तर पर ग्राम पंचायत होगी, जैसा कि पूर्व में आपको बताया गया है। इसमें एक या एक से अधिक गांव शामिल किए जा सकते हैं, संख्या को देखते हुए, भौगोलिक क्षेत्र को देखते हुए आदि आदि। ग्राम पंचायत की शक्तियों के संबंध में राज्य विधान मंडल को अधिकार दिया गया कि वह कानून बनाए। अर्थात जहां तक शक्तियों की बात थी, उसके मामले में राज्यों को अभी भी स्वतंत्रता थी कि अपने राज्य में ग्राम पंचायतों को कितनी शक्तियां दें, कितनी ताकत दें। तो राज्य विधान मंडल को कानूनी अधिकार कि वो उस पर कानून बनाए उनकी शक्तियों को लेकर। इस पे मूलभूत संविधान में बात नहीं कही गई या उनको शक्तियां देने का क्या-क्या शक्तियां दी जाएंगी इसके बारे में नहीं कहा गया। दूसरा, जिन राज्यों की जनसंख्या 20 लाख से कम, वहाँ द्विस्तरीय पंचायत प्रथा, अर्थात जिला स्तर और गाँव स्तर, और 20 लाख की जनसंख्या से अधिक वाले राज्यों में त्रिस्तरीय, अर्थात गाँव, फिर मध्यवर्ती जिसे हम ब्लॉक कहते हैं, जनपद के आसपास की बात करें, और तीसरा जिला स्तर। तो इस प्रकार दो स्तरीय व्यवस्था भी थी 20 लाख से कम में, और त्रिस्तरीय व्यवस्था भी थी 20 लाख से ज़्यादा की जनसंख्या में 20 लाख राज्य की जनसंख्या, किसी गाँव या क्षेत्र की नहीं। ये हो गई दूसरी बात। तीसरा, सभी स्तर के पंचायतों के सभी सदस्यों का चुनाव वयस्क मताधिकार के तहत होगा और हर पांचवें वर्ष, जैसे लोकसभा, राज्यसभा, लोकसभा, विधानसभा आदि के चुनाव होते हैं, उसी प्रकार वयस्क मताधिकार और पांचवें वर्ष सभी सदस्यों का चुनाव, और ये सभी स्तर पर। इसके बाद गाँव के स्तर पर पंचायत के अध्यक्ष का चुनाव प्रत्यक्ष तथा मध्यवर्ती एवं जिला स्तर के पंचायत के अध्यक्ष का चुनाव अप्रत्यक्ष रूप से किया जाएगा। अब गाँव में पंचायत जो है उसका, उसके अध्यक्ष का चुनाव प्रत्यक्ष क्यों? क्योंकि वहाँ संख्या कम रहती है, तो प्रत्यक्ष चुनाव की संभावना एक कोई कठिन कार्य नहीं है। लेकिन जब बड़ी पंचायत हो, जिला स्तर की पंचायत हो, मध्यवर्ती पंचायत हो, वहाँ पर ये प्रत्यक्ष चुनाव होना संभव नहीं है, बहुत भीड़ इकट्ठी होगी, इसलिए वहाँ पर अप्रत्यक्ष चुनाव का प्रावधान किया गया। चौथा, पंचायत के सभी स्तर पर अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के सदस्यों के लिए उनके अनुपात में आरक्षण का प्रावधान। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति। आप देखेंगे ये प्रस्ताव बलवंत राय मेहता समिति ने बड़ी मजबूती से रखा था कि यदि पंचायती राज व्यवस्था को अपना लक्ष्य प्राप्त करना है तो उस उद्देश्य की पूर्ति के लिए जरूरी है कि इसका सामाजिक दायरा बढ़ाया जाए पदाधिकारियों का। और उसमें उसने प्रस्तावित किया था कि अनुसूचित जाति, जनजाति और महिलाओं का आरक्षण, तो यहाँ पर इस अमेंडमेंट के माध्यम से ये बदलाव किए गए और अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के आरक्षण का प्रस्ताव हुआ और महिलाओं के लिए 30 प्रतिशत आरक्षण, महिलाओं के आरक्षण की व्यवस्था काफ़ी मजबूत की गई और 30 प्रतिशत आरक्षण उनके लिए किया। इसका परिणाम क्या सोचते हैं, ये आरक्षण क्यों जरूरी था इन तबकों के लिए? जैसे 30 प्रतिशत महिलाओं का यदि आरक्षण होता है, इसका मतलब ये हुआ कि ये महिलाएँ ग्रामीण राजनीति में ज़्यादा सक्रिय होंगी, अपनी भूमिका ज़्यादा सक्रियता से निभाएँगी और राजनीति में इनकी रुचि बढ़ेगी। अर्थात भारत में जहाँ पर महिलाओं का राजनीतिक प्रतिशत, महिलाओं के योगदान का, महिलाओं की भागीदारी का राजनीतिक प्रतिशत जो बहुत कमज़ोर था, कम था, उसको बढ़ाने के लिए ये बहुत अच्छा तरीका निकाला गया कि ग्रामीण स्तर पर उनके पार्टिसिपेशन को, उनकी सहभागिता को बढ़ाया जाए और उसके लिए 30 प्रतिशत रिजर्वेशन का प्रावधान उनके लिए किया गया। अगला बिंदु सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट का वह था कि तभी तर की पंचायतों का कार्यकाल पाँच वर्ष, किसी का तीन, किसी का चार, ऐसा ना करके स्टैंडर्ड तरीका अपनाया गया कि पाँच वर्ष सबका कार्यकाल रखा जाए। एडल्ट सफरेज, वयस्क मताधिकार के ज़रिए चुनाव हो, लेकिन पाँच वर्ष के कार्यकाल का प्रस्ताव था, लेकिन विघटन पाँच वर्ष के पहले भी किया जा सकता है। अर्थात किसी कारण से यदि पंचायत को भंग किया गया तो वो उसकी उसकी गुंजाइश रखी गई, उसके लिए प्रावधान किया गया। परंतु यदि ऐसा विघटन होता है तो छह माह के अंदर चुनाव कराना अनिवार्य कर दिया गया। ऐसा नहीं कि जब भी इच्छा हुई तो चुनाव कराए, नहीं तो नहीं ही कराए और बिना पंचायत के ही ग्रामीण व्यवस्था चल रही है। नहीं, ये स्पष्ट कर दिया गया कि छह माह के अंदर, विघटन के छह माह के अंदर अगली पंचायत का चुनाव हो जाना चाहिए। तो इस प्रकार इस संशोधन के अनुसार गाँव, ब्लॉक और जिला स्तर में पंचायती राज प्रणाली का प्रावधान बड़ा स्पष्ट कर दिया गया। और इसीलिए इस व्यवस्था, इस अमेंडमेंट को पंचायती राज व्यवस्था की दिशा में आगे बढ़ने में एक बहुत महत्वपूर्ण कदम माना जाता है, सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट। अब हम आते हैं ग्राम स्तर नगरीय स्थानीय स्वशासन। ये भी पंचायती राज की तरह मूल संविधान में नहीं था शामिल। शहरी शासन व्यवस्था उसके संबंध में भी यही बात थी जो ग्रामीण स्वशासन के संबंध में थी, और मूल संविधान में कोई प्रावधान न होने के कारण इस पर शुरू में किसी तरह का ध्यान नहीं दिया गया। लेकिन हाँ, directive principles of state policy अर्थात नीति निर्देशक सिद्धांत, जो हमारे संविधान का अध्याय चार है। अध्याय तीन तो फंडामेंटल राइट से जुड़ा हुआ है, मूलभूत अधिकारों से जुड़ा हुआ है। संविधान का अध्याय चार उसी प्रकार दिशा निर्देशक सिद्धांतों से जुड़ा हुआ है, जिसे हम directive principles of state policy कहते हैं। उसमें ज़रूर इसके बारे में ज़िक्र था कि स्वशासन के प्रयास किए जाएँ। तो नगरीय शासन व्यवस्था को सातवीं अनुसूची में, राज्य सूची में शामिल करके साफ़ कर दिया गया कि इस संबंध में कानून केवल राज्य द्वारा ही बनाया जा सकता है। ये सातवीं सूची में शामिल और राज्य द्वारा संविधान, राज्य द्वारा कानून बनाने के प्रावधान के संबंध में था। अब जिस प्रकार तिहत्तरवां संशोधन पंचायती राज की व्यवस्था को सुनिश्चित करता है, उसे एक दिशा देता है, उसी प्रकार अब चौहत्तरवां संशोधन होता है। और ये चौहत्तरवां संशोधन जो संवैधानिक होता है। मैं फिर से एक बार बता दूँ कि संवैधानिक संशोधन और कानून बनाने में अंतर क्या है। संवैधानिक संशोधन अर्थात संविधान के किसी हिस्से में बदलाव करने पर वो संशोधन कहलाता है संवैधानिक। या यदि केवल संवैधानिक प्रावधान की बात करें या संवैधानिक संस्था कहें किसी को, इसके मायने ये हैं कि इस संस्था या इससे संबंधित प्रावधान संविधान की मूल पुस्तक में दर्ज हैं, निहित हैं। प्रारंभ से ही उसे संविधान में स्थान दिया गया है। लेकिन यदि हम कानून बनाने की बात करें तो ये बाद में कभी भी कोई भी सरकार बना सकती है और अपने अनुसार बना सकती है। उस स्थिति में वह संवैधानिक प्रावधान नहीं कहलाता, कानूनी प्रावधान कहलाता है। तो चौहत्तरवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम नागरिक स्वशासन के संबंध में प्रावधान करता है। तो तिहत्तरवां और चौहत्तरवां स्वशासन से संबंधित संशोधन है। लोकसभा और राज्यसभा के द्वारा इसे पारित किया गया, जैसा कि नियम है संशोधन के मामले में, और फिर राष्ट्रपति द्वारा उसे स्वीकृत किया जाता है। तो ये संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे में स्थानीय और नगरीय शासन को संविधान के भाग 9 तथा 18 नए अनुच्छेद एवं बारहवीं सूची में जोड़कर संवैधानिक दर्जा इसे दे दिया जाता है। बारहवीं अनुसूची में से जोड़ा गया और संविधान के भाग 9 का तथा 18 नए अनुच्छेद एवं बारहवीं अनुसूची, ये स्पष्ट उत्तर होगा नगरीय प्रशासन के संबंध में संशोधन को लेकर किए गए प्रावधान को, के बारे में। और इस प्रकार उन्नीस सौ तिरानवे में नगरीय स्वशासन व्यवस्था को एक संवैधानिक दर्जा मिल जाता है। संवैधानिक दर्जा। इस संवैधानिक दर्जे के बाद, संवैधानिक दर्जे में मिलने के बाद यह लागू होता है और चौहत्तरवां संवैधानिक संशोधन मध्य प्रदेश में 30 दिसंबर तिरानवे को विधानसभा ने मध्य प्रदेश नगर पालिका एवं पंचायती राज विधेयक पारित किया। तो इस प्रकार मध्य प्रदेश पहला राज्य बनता है जो नगरीय स्वशासन व्यवस्था की ओर कदम उठाता है। इस संविधान संशोधन के अनुसार छत्तीसगढ़ में नगरीय शासन में कुछ प्रावधान जो रखे गए हैं वो किस प्रकार के हैं। पहला, नगर पंचायत का गठन उस क्षेत्र के लिए होगा जो ग्रामीण क्षेत्रों से नगरीय क्षेत्रों में परिवर्तित हो रहे हैं। ग्रामीण क्षेत्रों से नगरीय क्षेत्रों में परिवर्तित होने की प्रक्रिया में है, परिवर्तित नहीं हो चुके हैं। जब परिवर्तित होते हैं तो वे नगर पंचायत नहीं रहते, वे कुछ और होते हैं, नगर पालिका, नगर निगम आदि आदि। लेकिन जब उस प्रक्रिया से गुजरते हैं, सेमी अर्बन कह लें या सेमी रूरल कह लें या एक आधुनिक गाँव कह लें, ऐसी स्थिति में या ऐसे गाँव जो शहर से निकट है और शहर से अब काफ़ी प्रभावित हो रहे हैं, वहाँ की जनसंख्या काफ़ी कुछ शहरी हो चली है, तो ऐसी स्थिति में वहाँ नगर पंचायत का प्रावधान होता है। तो नगर पंचायत उस क्षेत्र में नगर पंचायत उस क्षेत्र में जो ग्रामीण क्षेत्रों से नगरीय क्षेत्रों में परिवर्तित हो रहा है। दूसरा, नगर पालिका परिषद का गठन छोटे नगरों के लिए। ये पालिका शब्द ध्यान रखें, छोटे नगरों के लिए, अर्थात ग्रामीण से निकल के वे नगरीय हो चुके हैं, परिवर्तन होने की प्रक्रिया में नहीं है, परिवर्तित हो चुके हैं। वहाँ वे समस्त सुविधाएँ या समस्त कैरेक्टरिस्टिक्स जिसे हम विशेषताएँ कहते हैं, वे उपलब्ध हैं जो किसी क्षेत्र को नगर का दर्जा देने में सहूलियत होती हैं। पक्की सड़कें हों, बिजली का पर्याप्त प्रावधान हो, समुचित पेयजल की व्यवस्था हो, बसें हों आदि आदि, ये सब सुविधाएँ, पोस्ट ऑफिस हों, बैंक्स हों, एटीएम्स आदि, ये सब हों। तो ऐसी सुविधाएँ जहाँ मिलती हैं उसे हम नगर कहते हैं प्रारंभिक स्तर में।
तो नगरों में जो छोटे नगर हैं वहाँ पे नगर पालिका और जो बड़े नगर हैं वहाँ नगर निगम। तो इस प्रकार आपने तीन स्तर देख लिया। पहला नगर पंचायत, दूसरा नगर पालिका और तीसरा नगर निगम। नगर निगम बड़े शहरों में। नगरीय जो संस्थाएँ हैं, ये तीनों जिनका मैंने ज़िक्र किया, इनमें अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण की संख्या नगर में उनकी जनसंख्या के अनुपात में। स्वाभाविक है, जिनकी जनसंख्या ज़्यादा है उनका प्रतिनिधित्व ज़्यादा हो, इसलिए आनुपातिक दृष्टि से आरक्षण का प्रावधान है। जैसा कि बाकी ग्रामीण स्तर पे भी है, पर यहाँ पर यह सुनिश्चित किया गया है कि अनुपात ठीक रहे। अगला बिंदु, इनका कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है, लेकिन इससे पहले भी इसे विघटित किया जा सकता है किसी विशेष परिस्थितियों में, और वे विशेष परिस्थितियाँ किस तरह की हो सकती हैं? सामान्यतया होती हैं आ, आ, उचित तरीके से कार्य न करने की, किसी तरह के घपले की, घोटाले की, चुनावी प्रक्रिया में धांधलियों की आदि आदि। तो ऐसी स्थिति में इसे भंग कर दिया जाता है पहले ही। और लेकिन भंग होता है तो जैसे कि ग्रामीण स्थिति में है, यहाँ भी छह माह के अंदर चुनाव कराना आवश्यक है। तो कमोबेश संगठन और आरक्षण ये वही ग्रामीण संगठन और आरक्षण जैसा ही है, कोई अलग नहीं है। इसके साथ ही एक तिहाई स्थान महिलाओं के लिए आरक्षित, अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़े वर्ग के लिए आरक्षणों की संख्या जो होगी, जो भी होगी, उसमें एक तिहाई उस जाति की महिलाओं के लिए होगा। अर्थात आप ख्याल रखें कि अनुसूचित जाति के लिए आरक्षण, फिर जनजाति के लिए आरक्षण, फिर उसके बाद ओबीसी पिछड़ा वर्ग के लिए आरक्षण। अब बचती हैं जो बची हुई सीटें हैं आरक्षण के बाद, उन सीटों के लिए महिलाओं का आरक्षण नहीं, महिलाओं का आरक्षण जनजाति, ओबीसी आदि का जो आरक्षण है उसमें एक तिहाई सीटें, उनके आरक्षित एक तिहाई सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित होती हैं। इस बात को आप ख्याल रखेंगे। उम्मीद है आप स्पष्ट रूप से आप समझ गए होंगे कि आरक्षण के एक तिहाई महिलाओं का आरक्षण अन्य वर्गों के आरक्षण के अंतर्गत कैसा है, एक तिहाई है।
अब हम संगठनात्मक ढांचा जानने के बाद और उसकी स्थापना की प्रक्रिया पृष्ठभूमि को जानने के बाद अब हम आते हैं नगर निगम पर, जिसे अंग्रेजी में कहते हैं म्युनिसिपल कॉरपोरेशन। नगर निगम या म्युनिसिपल कॉरपोरेशन बड़े शहरों में निगम होता है, छोटे शहरों में नगरों में पालिका होता है, उससे भी छोटे में नगर पंचायत होती है। देखिए, नगर पंचायत कंफ्यूज नहीं होना चाहिए क्योंकि उसमें शब्द नगर भी है और पंचायत भी है। पंचायत का ताल्लुकात ग्राम से और नगर का ताल्लुकात शहरी से, तो दोनों के एक एक शब्द को लेके ये नगर पंचायत शब्द ऐसी संस्था के लिए है जो उन क्षेत्रों के लिए है जो परिवर्तित हो रही नगर के रूप में, लेकिन बनी नहीं है, पूरी नगरी नहीं हुई है। तो इसलिए नगर पंचायत को याद रखना सरल है। निगम बड़ों के लिए, बड़े शहरों के लिए, पालिका जिन्हें पालना है समझ लीजिए छोटे के लिए। तो बड़े नगरों में नगर निगम होता है और इसकी स्थापना राज्य शासन विशेष अधिनियम के तहत करती है। कहाँ पर निगम होगा, कहाँ पर पालिका होगी, तो निगम जब बनाना होता है तो विशेष अधिनियम होता है। छत्तीसगढ़ में लगभग तेरह निगम हैं, रायपुर, दुर्ग, भिलाई, बिलासपुर, राजनांदगांव, कोरबा, रायगढ़, अंबिकापुर, धमतरी, जगदलपुर, महासमुंद और चरौदा भी है, चिरमिरी आदि आदि। सामान्यतः आप देखेंगे इनके नाम से कि जो बहुत घनी आबादी वाले हों, बड़े हों और पूरा शहरी रूप ले चुके हों। रायपुर से नांदगांव तक का जो क्षेत्र है लगभग पूरा का पूरा जुड़ चुका है। रायपुर से राजनांदगांव, तो रायपुर भी नगर निगम, उसके बाद थोड़ा आगे बढ़ें तो चरौदा भी नगर निगम, उसके बाद आगे बढ़ें तो भिलाई भी नगर निगम, और उसके साथ ही साथ जो और जुड़े हुए क्षेत्र हैं, फिर दुर्ग नगर निगम, फिर राजनांदगांव नगर निगम। तो लगातार ये इस क्षेत्र में नगर निगम है। इससे साबित होता है कि रायपुर से नांदगांव का क्षेत्र पूरा शहरी क्षेत्र, पूरा अर्बन क्षेत्र, और इसीलिए चर्चा होती है कि ये क्षेत्र अब संभवतः आने वाले समय में महानगर में बदल जाएगा। इन सब शहरों को मिला दिया जाए तो एक महानगर का रूप लेगा और ये आज नहीं तो कल ये लगभग एक ही हो जाएँगे। सामान्यतया नगर निगम की जो संरचना होती है उसमें पार्षद होते हैं। नगर निगम में पार्षद कुछ कॉलोनियों से एक पार्षद चुन के आता है।
कुछ कॉलोनियों को मिला दिया जाता है और वहाँ से एक पार्षद आता है। ऐसे कई पार्षद चुन के आते हैं। उसके अलावा राज्य सरकार द्वारा मनोनीत विशेषज्ञ, उसके साथ क्षेत्रीय सांसद और उस क्षेत्र के विधायक तो रहेंगे ही, लेकिन निर्वाचित पार्षदों के अतिरिक्त अन्य सदस्यों को सामान्य परिषद में मत देने का अधिकार नहीं होता। तो जब इसमें एक खासियत याद रखें जो अन्य संस्थाओं में नहीं है, वो ये है कि केवल निर्वाचित सदस्यों को ही मतदान का अधिकार है। निगम की प्रक्रिया में मतदान का अधिकार केवल ज़िले के वहाँ के चुने हुए पार्षदों को, प्रतिनिधियों को ही है। बाकी जो सांसद हैं या एमएलए हैं या सरकार द्वारा नामित सदस्य हैं जो प्रतिष्ठित हों अपने अपने क्षेत्र में, उनको मतदान का अधिकार नहीं है। तो ये किस लिए किया है? लोकतांत्रिक व्यवस्था को मजबूत बनाने के लिए। दूसरा, जो इनका जो कार्य संचालन है नगर निगम का, ये कैसे विभाजित है, कार्य कैसे होता है? तीन प्राधिकरणों के अधीन। पहला सामान्य परिषद, अर्थात प्राधिकरण अर्थात समझ लीजिए तीन अंग। नगर निगम मुख्य रूप से तीन अंगों में विभाजित है। जैसे एक सरकार तीन अंगों में विभाजित है, विधायिका, व्यवस्थापिका और न्यायपालिका। ऐसे ही इसको भी देखिए कि नगर निगम भी तीन प्राधिकरणों में विभाजित है। पहला है सामान्य परिषद, दूसरा कहलाती स्थायी समिति और तीसरा है निगम आयुक्त। सामान्य परिषद को नगर निगम की हम विधायिका कह सकते हैं। जैसे कि ग्राम सभा को, गाँव में ग्राम सभा गाँव की विधायिका है जो गाँव से संबंधित कानून आदि बनाती है, नीतिगत निर्णय लेती है। उसी प्रकार शहर में नगरी या इस व्यवस्था में, शहरी व्यवस्था में सामान्य परिषद विधायिका का कार्य करती है। इसके सदस्यों को जनता वयस्क मताधिकार के माध्यम से पाँच वर्ष के लिए निर्वाचित करती है और यही क्या कहलाते हैं? पार्षद कहलाते हैं, नगर पार्षद। तो नगर पार्षद अपने क्षेत्र से संबंधित कानून बनाने का अधिकार रखता है आ, सामान्य परिषद के ज़रिए, के माध्यम से।
पूरे शहर को वार्ड या निर्वाचन क्षेत्रों में विभाजित करते हैं, जिसे मैं शुरू में कॉलोनी कह रहा था। कुछ कॉलोनियाँ मिलके एक वार्ड कहलाती हैं। कुछ कॉलोनियाँ मिलके एक वार्ड कहलाती हैं और ये वार्ड वही निर्वाचन क्षेत्र है, समझ लीजिए। तो रायपुर जैसे शहर में ऐसे करीब 50-70 निर्वाचन क्षेत्र हैं, अर्थात उतने वार्ड हैं, अर्थात उतने पार्षद हैं। और इन्हीं में से इन वार्ड से सदस्य चुने जाते हैं। तो एक वार्ड के प्रतिनिधियों का चयन, एक वार्ड के प्रतिनिधि का चयन, एक वार्ड से एक पार्षद, उसका चयन उस वार्ड में रहने वाले लोग मतदान की प्रक्रिया से, वही सीक्रेट बैलेट की प्रक्रिया से करते हैं, जैसा कि विधानसभा के चुनाव में होता है, लोकसभा के चुनाव में होता है। नगर निगम में वार्डों की संख्या का निर्धारण जो है वो राज्यपाल के अधिकार में है। कितने वार्ड होंगे नगर निगम में, या ये रायपुर क्षेत्र को कितने भागों में बांटा जाए जिससे कि नगर निगम सुचारू रूप से कार्य कर सके, पार्षदों के लिए ऐसी संख्या और इतनी सीमा क्षेत्र हो जिसमें उनके लिए संभव हो अपने कार्य को सफलतापूर्वक निर्वाहित करना। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़े वर्ग, महिला, इनके लिए नियमानुसार आरक्षण हो। योग्यता क्या होती है, कौन पात्रता रख सकता है? बहुत सरल है, जैसा कि एमएलए वगैरह के लिए है, कमोबेश वैसा ही इनके लिए है। भारत का नागरिक, मतदाता सूची में नाम होना आवश्यक और अन्य योग्यताएँ जो कानून द्वारा निश्चित की गई हों। अब इस प्रकार <clears throat> चुनाव होते हैं। नगर निगम का चुनाव वार्ड के जरिए संपन्न होता है। कुछ वार्ड मिलकर एक जोन बनते हैं और इस प्रकार एक नगर निगम करीब सात आठ दस जोन में विभाजित हो जाता है। तो सबसे ऊपर नगर निगम, नगर निगम के नीचे जोन, जोन का जो मुखिया होता है वो जोनल कमिश्नर कहलाता है, जो सरकार के द्वारा अपॉइंटेड नियुक्त अधिकारी होते हैं, जोनल कमिश्नर। जोन के अंतर्गत कुछ वार्ड आते हैं, वार्ड के अंतर्गत कुछ कॉलोनियां आती हैं और इस प्रकार आप देखेंगे कि कैसे पिरामिड कॉलोनी से शुरू होकर ऊपर नगर निगम तक जाता है।
अब जब ये सारे पार्षद चुने जाते हैं तो इनकी, इनका संचालन करने के लिए भी कोई चाहिए। यदि संचालन की व्यवस्था के लिए कोई पद ना हो या किसी को नामजद ना किया जाए या कोई अधिकारी ना हो तो एक नगर निगम में सामान्य परिषद में समझ लीजिए यदि 50 पर पार्षद हैं तो उनको व्यवस्थित करना, उचित तरीके से मीटिंग करवाना और जैसे लोकसभा के अंदर बहस करने का समय होता है, प्रश्नों का समय होता है, प्रश्नकाल, शून्यकाल आदि आदि, ऐसी व्यवस्था कौन करेगा? तो इसके लिए कुछ प्रावधान हैं। और इसके अलावा एक पद और है, अध्यक्ष चुना जाता है जिसे महापौर कहते हैं। नगर निगम के अध्यक्ष को महापौर कहा जाता है, अंग्रेजी में उसे मेयर कहते हैं। महापौर का चुनाव जनता द्वारा ही किया जाता है, ये याद रखेंगे। लेकिन सभापति का चुनाव पार्षद स्वयं के बीच से करते हैं और ये वो सभापति हैं जो सभी बैठकों का संचालन करते हैं। तो आप सभापति और मेयर में आप अंतर समझ जाएँ। मेयर जनता के द्वारा डायरेक्ट चुना जाता है, सभापति पार्षदों के द्वारा चुना जाता है, मेयर अध्यक्ष होता है, महापौर है, सभापति सभा के संचालन के लिए नियुक्त किया जाता है। मेयर को शहर का पहला नागरिक कहा जाता है, याद रखेंगे, मेयर को शहर का पहला नागरिक कहा जाता है। जबकि सभापति का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है, जिसमें वह सभा का संचालन करता है। कौन सी सभा? जिसे हम कहते हैं परिषद, सामान्य परिषद। नगर निगम के महापौर का कार्यकाल, नगर निगम के महापौर का कार्यकाल जो है वो भी पाँच वर्ष है और नगर निगम के पार्षद महापौर को हटाने का अधिकार रखते हैं। जनता ने चुना पर पार्षद उसे हटा सकते हैं, लेकिन अविश्वास प्रस्ताव के जरिए, और बशर्ते यह अविश्वास प्रस्ताव कुछ पार्षदों के बहुमत की उपस्थिति के दो तिहाई से पारित होना अनिवार्य है। बहुमत में पारित हो और किनका बहुमत, जितने उपस्थित हैं उनका दो तिहाई। ये यदि अविश्वास प्रस्ताव को पास कर देते हैं तो जनता के द्वारा डायरेक्टली चुना गया महापौर भी पद से हटाया जा सकता है।
ये हुआ महापौर की बात और उसकी तुलना सभापति से। याद रखें, महापौर अध्यक्ष है। किसका अध्यक्ष? नगर निगम का अध्यक्ष। अब हम आते हैं नगर निगम का प्रशासन। इसका प्रशासन कैसे होता है? एक तरीके से नगर निगम को ना लघु सरकार भी कहते हैं, छोटी सरकार। रायपुर शहर में, दुर्ग शहर में, नांदगांव में आप जाएँगे तो आप देखेंगे नगर निगम वास्तव में इस हर अपने क्षेत्र की सरकार ही है, क्योंकि जो राज्य की सरकार है उसका ताल्लुकात तो बड़े-बड़े मामलों से है, पूरे राज्य से जुड़ी हुई समस्याओं से है, मुद्दों से है। शहरी मुद्दों से उसका ताल्लुकात कम होता है। और शहरी मुद्दे भी जब कुछ बड़ा रूप ले लें, विकराल रूप ले लेते हैं, तब राज्य सरकार में जो स्थानीय स्वशासन मंत्री हैं उस पद पर, उनके दायरे तक ये मामला जाता है। अन्यथा नगर निगम एक तरीके की अपने क्षेत्र की सरकार ही है और इसीलिए लघु सरकार कहते हैं। इनके सारे कार्य जो हैं वो समितियों के द्वारा होते हैं और संक्रमों के द्वारा होते हैं तथा प्रशासनिक व्यवस्था हेतु नगर निगम में एक एक आयुक्त होता है, नगर आयुक्त, जिनको नगर नीतियों, नगर निगम के नीतियों के क्रियान्वयन का जिम्मा होता है। अब ये क्या है क्रियान्वयन का जिम्मा? अर्थात सामान्य परिषद जिसमें पार्षद हैं, उन्होंने कुछ प्रस्ताव पारित किया। उस प्रस्ताव की में एक प्रस्ताव है कि इस क्षेत्र में इतनी लंबाई का, इतनी चौड़ाई की सड़क बननी है और उसका बजट ये है और इतना काल दिया जाता है। अब इसको लागू कौन करेगा? सड़क बनवाने का कार्य कौन करवाएगा? आयुक्त का काम है। आयुक्त अपने मातहत कर्मचारी और अधिकारियों के साथ की मदद से पार्षदों के सामान्य सभा के आदेशों को लागू करेगा, लागू करवाएगा, करेगा। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि नगर आयुक्त, नगर निगम का आयुक्त प्रशासनिक अधिकारी है, सरकारी अधिकारी होता है वो। याद रखें, वो चुनाव से नहीं आता, वो नगर निगम की चुनावी प्रक्रिया से नहीं आता, वो प्रशासनिक अधिकारी है। और उसका काम होता है कि सामान्य परिषद या नगर निगम के पार्षदों द्वारा जो निर्णय लिए गए हैं उनको लागू करना, क्रियान्वित करना और उसके प्रति उत्तरदायी होना।
दूसरे शब्दों में, सामान्य परिषद में या पार्षदों के प्रति नगर आयुक्त उत्तरदायी है, जवाबदेह है। वह जवाब देता है कि कुछ कार्य क्यों पूरे नहीं हुए, कितने समय में पूरे होंगे, क्या खामियाँ थीं या क्या खामियाँ हैं। आप देखते हैं शहर में रायपुर की ही बात करें तो कई कार्य ऐसे हैं जो बड़े विलंब से चल रहे हैं। इसके जो भी कारण हैं, इस पर नगर आयुक्त को जवाब देना होता है सामान्य परिषद में कि ये क्यों नहीं हो पा रहा है या क्या दिक्कतें आ रही हैं, और फिर सामान्य परिषद तय करेगा इसका निराकरण कैसे हो। तो नगर आयुक्त की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका, और नगर आयुक्त को याद रखें वह सरकार, सरकारी तंत्र और जनता के द्वारा निर्वाचित सदस्यों के बीच का एक लिंक है, कड़ी है, उनके बीच का एक संबंध है, जोड़ता है, कनेक्टर है। निर्वाचित सदस्य, वार्ड पार्षद और सरकार, इनके बीच का लिंक का काम करता है नगर आयुक्त। सामान्यतया नगर आयुक्त कुछ शहरों में, बड़े शहरों में आईएएस अधिकारी भी होते हैं। जब ये पद बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है, खासकर बड़े शहरों में, बड़े नगर निगम में, तो वहाँ आईएएस अधिकारी इस पद पर नियुक्त होता है। नगर निगम जब बहुत विशाल हो जाता है या शहर बहुत विशाल हो जाता है तो महानगर निगम, महानगर पालिका, उसमें महा शब्द जुड़ जाता है। बृहन मुंबई, बंबई की नगर पालिका, नगर निगम जो है बृहन मुंबई, दिल्ली में भी ऐसे ही बड़ा महानगर निगम। तो ये एक और पायदान है। लेकिन फिलहाल आपको इतना जानना है कि नगर आयुक्त सरकारी पद है, उसका काम वह प्रशासनिक पद है, वह सामान्य परिषद या नगर निगम के प्रति उत्तरदायी होता है और नीतियों को लागू करने के काम की जिम्मेदारी लेता है।